अज महीनों तक तीतर उड़ाने के बाद पडोसी पाकिस्तान अब वापस उसी रास्ते पर लोट रहा है जहांसे उसकी गाड़ी पटरी पर आ सकती है पाकिस्तान धार्मिक भावनाओं को तबज़ दे कर धीरे धीरे भारत के साथ संबन सामानी ने बनाने की नीती पर काम कर रहा है करतारपुर कोरिडोर को खोलने के बाद अब उसने कटास राजमंद्र के दरसनों के लिए भारते सरदालों को पाकिस्तान आने का नोता दिया है इसका मतलब यह है कि भारते से रिष्टे खराब करने से उसकी अपनी मुश्किल बढ़ गई है जो हर बीते दिन के साथ उसकी समश्याओं को और ज़्यादा बढ़ा रही है उसकी गाड़ी को पट्री पर लाने का एक रास्ता धार्मिक इस्थलों को भारतों के लिए खोल कर नरम दिली दिखाने से बन सकता है वैसे भी अन्य सारे चैनल पाकिस्तान पहले ही बंद कर चुका है ले देकर यही एक कूट नितिक माध्धम इसके पास सुरक्सित था जिसका उसने इस्तमाल करना सुरू कर दिया है पाकिस्तान का जन्मानास अनुचे 370 के उस परकरन को भूल चुका है जिसके बाने इमरान खान ने पूरे मुल्क से अपनी सत्ता पर चांदी ब्रसवाने की कोशिस की थी देश खुद मुसीबतों से जूज रहा है जनता महगाई, बेरोजगारी और भुकुमरी की समश्यव में इतनी उलजी है कि भारत और पाकिस्तान के मुद्दे गोण हो चुके है ऐसे में पाकिस्तान सरकार भारत से धीरे-धीरे रिष्टे सामानी न कर पाकिस्तान की गाड़ी को पटरी पर लाने क्यों व्यग्र है इसी कड़ी में एक साल के बाद भारत के सो तीरतियात्री आजवागा बोडर पार करके पाकिस्तान के मंद्र की यात्रपन निकल गई पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में इस्थिद कटासराज मंद्र के लिए यह जथा कल वागा बोडर पहुचा था पाकिस्तान ने अपने यहां दो सो तीरती आत्रों के आने की वबस्थक की हुई है जिसमें तीरती आत्रों के लिए 36 कमरे सजाय सवारे गए है ये दस दिविश्य तीरती आत्रा है जो अनवरत रूप से चलती रहेगी कटास राज मंदीर कई हिंदू मंदरियों से भी जुड़ा हुआ है इसके परिशर में कटास नामा के एक तालाब भी है जिसे हिंदू अद्वारा पवित्र माना जाता है पाकिस्तान ने सोतीर तियात रोगों कटास राज मंदीर में आने के अनुमती देकर एक अच्छा संकेत दिया है उम्मीद यही की जारी है कि पाकिस्तान भारत के साथ अपने संबंदों को सामानने करने पर और अधिक जोर देगा इसे के साथ अनुमती दोस्तो जै हिंद